Pet vettown में दोस्तों स्वागत है। दोस्तों आज हम जानेंगे Stimvet 21 Bolus के बारे में कि पशुओं में इस बोलस का क्या उपयोग है और ये बोलस है पशुओं को किस तरह से देनी है। तो दोस्तों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि इस बोलस के अंदर है क्या। इसके अंदर दोस्तों ये Stimvet 21 की किट आती है जिसके अंदर फाइटो एस्ट्रोजन होता है, जेनो एस्ट्रोजन होता है, विटामिन्स है, ग्लाइसिन चिलेटेड मिनरल्स है, मेटाबॉलिक रिस्टोर है और फाइटोबायोटिक्स है, कैल्शियम और फास्फोरस इसके अंदर होता है। और इसके अंदर और अगर अपन बात करें, इसके अंदर ढेर सारे जो मिनरल्स है, विटामिन्स है, मिनरल्स में copper, zinc, selenium, cobalt, iodine, manganese, chromium, vitamin A भी इसके अंदर है, विटामिन डी भी इसके अंदर है, विटामिन ई, कैल्शियम और फाइटोएस्ट्रोजन और जेनोएस्ट्रोजन और फाइटोबायोटिक्स। और जहाँ तक दोस्तों इसके अंदर बात करें, एक फाइटोबायोटिक्स है, एक तरह से नेचुरल एंटीबायोटिक है जो पशु के अंदर जो गर्भाशय है उसके संक्रमण को कम करता है, वो इसके अंदर डाला हुआ है। दोस्तों हम बात करते हैं कि ये जो बोलस है पशुओं में कौन-कौन से जो उपयोग में लाई जाती है। जो मादा पशु है, गाय भैंस है, वो रिपीट हो रही है, उनको काफ़ी बार आपने यही करवा ली है, कंसीव नहीं हो रही है, तो वहाँ पे अपन इसको दे सकते हैं। पशुओं में साइलेंट हीट की समस्या है तो वहाँ पे भी अपन पशुओं को ये जो बोलस है दे सकते हैं। पशुओं में किसी तरह की सिस्टिक ओवरी है तो वहाँ पे दे सकते हैं। और ये बोलस जो है जो गर्भपात को भी रोकती है और अर्ली एम्ब्रियोनिक डेथ है वहाँ जो फीटल की, तो उसको भी ये रोकती है और जो एम्ब्रियो का ममीफिकेशन हो जाता है उसको भी ये रोकती है। और अन्य जो प्रजनन संबंधी जो रिप्रोडक्शन से संबंधित जो समस्याएं हैं उनमें ये इसका अच्छा रोल रहता है। और दोस्तों ये पशु जहाँ पे लगता है कि बार बार रिपीट हो रहा है और पशु साइलेंट हीट दिखा रहा है, हीट में नहीं आ रहा है, खुल के हीट में नहीं आ रहा है, कंसीव नहीं हो रहा है, तो वहाँ पे दे सकते हैं। हल्का फुल्का मेट्राइटिस है, बच्चेदानी में इन्फेक्शन है, तो वहाँ पे भी क्या है कि ये वर्क रहता है, क्योंकि इसके अंदर फाइटोबायोटिक्स है जो एक तरह से प्राकृतिक एंटीबायोटिक है जो मैंने आपको बताया। अब दोस्तों बात करते हैं इस बोलस को देना कैसे है। Stimvet 21 Bolus का जो बॉक्स है इसको अनबॉक्स करके देखते हैं, अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या कंपनी अपने को दे रही है। सबसे पहले तो क्या है कि इसके अंदर आई बॉक्स नाम से एक डिवर्मिंग की टैबलेट आती है जो ऑक्सफेंडाजोल, Ivermectin और जिंक सल्फेट इसके अंदर होता है। और ये जो बोलस आपने क्या है कि ये जो किट देने से पहले पशुओं की डिवर्मिंग करवानी है और इसका तीन महीने तक इसका असर रहता है। अगर आपने हाल फिलहाल ही दो चार दिन में अगर डिवर्मिंग कराई है तो आप न देवें, अगर नहीं करवाई है तो आप ये देवें। अब इस बॉक्स को अंदर से देखते हैं तो इसके अंदर अपने को तीन छोटे छोटे जो बॉक्स अपने को और इसके अंदर मिलते हैं। इसके अंदर जो तीन छोटे छोटे जो बॉक्स निकले हैं जिनके अंदर टैबलेट्स हैं, तो इनके ऊपर नंबरिंग की हुई है, नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री, और इनको अदर भी डिवाइडेशन किया हुआ है, जैसे रेड है, ग्रीन है और ब्लू। तो अब इसको देना कैसे है, देने की जहाँ तक बात करते हैं तो सबसे पहले अपने को क्या है, नंबर वन जो रेड कलर का जिस पे मार्क लगा हुआ है उस बॉक्स को अगर ओपन करते हैं तो उसमें अपने को सात बोलस मिलती है, एक से सात दिन तक अपन वो देनी है। उसके बाद में नंबर दो जो ग्रीन कलर का है उसको अपने क्या है कि जो आठ से लेकर चौदह दिन तक अपन को वो देनी है। और उसके बाद में जो ब्लू नंबर तीन का जो छोटा बॉक्स है, उसके अंदर क्या है कि अपने को पंद्रह दिन से लेकर इक्कीस दिन तक अपने को ये बोलस देनी है। इस तरह से ये क्या है कि इक्कीस दिन का ये एक तरह से ट्रीटमेंटली कोर्स है और ट्रीटमेंट बाय ट्रीटमेंट ही यूज़ करना है, आपने रूटीन में इसको नहीं देना है। जहाँ पे आपको लगता है कि पशु बार बार रिपीट हो रहा है, पशु कंसीव नहीं हो रहा है, उसमें किसी प्रकार का हल्का फुल्का इन्फेक्शन है, पशु हीट में नहीं आ रहा है या साइलेंट हीट दिखा रहा है, अपने को पता नहीं चल रहा है, तो वहाँ पे अपन इस बोलस का यूज़ कर सकते हैं। धन्यवाद।